सबी ग्रहों में राहू और केतु ग्रह को सबसे पापी ग्रह के रूप में माना जाता है। उस राशी के बेक्तियों को दुखी करते हैं। लेकिन पांच साल के बाद राहू और केतु दिवाली के बाद से कुछ ऐसी चार राशियां हैं जिनके उपर दिवाली खत्म होते ही महरबान रहेंगे। राहू और केतु की किरपा से इनको अपने भागे का पूरा साथ पराप जूतिश की मानेता नुसार इनने राश्यों को अपने जीवन में बहुत सी खुशखबरी मिलने वाली है। आज हम आपको उन्हें राश्यों के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं राहु और केतु किने राश्यों पर मेहरबान रहेंगे। पहला करकराशी करकराशी वाले ब्यक्तियों के उपर राहू और केतू की दया दृष्टी दिपावली के बाद बरसने वाली है आपको अपने भाग्य का पूरा साथ मिलेगा और जो भी ब्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नती मिलने की संभावना बन रही ह इस राषी वाले ब्यक्तियों को अपने कारे अस्थल पर मान सम्मान और प्रतिष्ठा की प्राब्ति होगी जो ब्यक्ति ब्यापारी हैं उनको अपने ब्यापार में अच्छा लाम मिलेगा दूसरा सिंग राशी सिंग राशी वाले ब्यक्तियों के उपर पांस साल के बाद राहू और केतु महरबान होने जा रहे हैं जिसकी वज़ा से आपको इसका बहुत ही फायदा मिलने वाला है आपको अपने जीवन के सभी कष्टों से छुटकारा मिलेगा कारी छेतर में आने वाली सभी बाधाएं दूर होंगी और आपके द्वारा किये गए पुराने निवेश से अच्छा लाब मिल सकता है उच अधिकारियों का पूरा सहयोग मिलेगा तीसरा ब्रिश्चक राशी ब्रिश्चक राशी वाले ब्यक्तियों के उपर राहू और केतू की किरपा द्रिश्टी लागतार बनी रहने वाली है आपका भाग्य योग बहुत ही प्रबल नजर आ रहा है और आप अपने सभी कारे समय पर पूरा कर पाएंगे इसके साथी साथ आपके द्वारा किये गए कारे लोगों के लिए फ्रेणना दायक रह सकते हैं आपको दिवाली के बाद अचानक बड़ा धनलाब मिलने का संकेत नजर आ रहा है आपके रूके हुए कारे सफलता पूरवक पूरे होंगे चौथा कुम्बराशी कुम्बराशी वाले ब्यक्तियों के उपर राहू और केतु की विशेश किरपा द्रिष्टी रहने वाली है खास तोर से जो ब्यक्ति विद्यार्थी हैं उनको सिख्षा के छित्र में अच्छा लाब मिल सकता है विद्यश में जाकर पढ़ाई करने का मौका भी मिलने वाला है और आपके जीवन में धन से संबंधित सभी परिशानियां दूर होंगी जीवन साथी का भी पूरा सहयोग मिलेगा जीवन साथी की मदद से आपको अच्छा लाब मिल सकता है नेक्स नाइन स्पिरिशल से बिन तराइक रिपूर्ट